राम राम मेरे सबी भाईयों को आज मैं आपको पताऊँगा मैं नищ पैदावार कैंसे ले सकता हूँ आपका मैं सौगत करता हूँ आपके अपने चैनल मेरी केति मेरा भारत में मैं आईश मांठा कूर और मेरी जो उमर है 20 साल है मैं इतनी कम उमर में भी बहुत अच्छा एवरेज ले रहा हूं गयों मैं लगबग 28 से 30 कुंटल प्रती एकड़ का एवरेज में हर साल लेता हूं आप यह सोच रहा हूंगी इतनी कम उमर कर लेकिन मेरी जो कम उमर है उस पर मत जाकर आप यह देखिए कि मैं किन चीजों की अवस्ता में किन चीजों क पर हूं आज मैं आपको वही चीजें बताँगा जिस से आप भी वही पैदावाल लेकर और आपका जो बीज होगा वह बहुत अच्छा और उसमें चमक रहेगी वह बहुत अच्छी रहेगी तो शुरुर करते हैं मैंने जो हर साल इस्तमाल करता हूं वह 0.054 होता है और इसी के सांथ मेंने साएक्व बीजर रखेंगे आप 120-500 ml मैंने जो मातर रखी थी 131 प्रति एकड इसके साथ मैंने सागरे का भी का भी उप्योग किया था उसकी जो मातरा रखी थी वह वह मैंने 300 ml प्रति एकड रखी होई थी और जो मुझे रेट पड़ा था सागरे का पड़ा था एक लीटर पांसो रुपे का और 0-254 दोटिस एक किलो शिरीडाम का ही लिया था मैंने वह मुझे 1.500 रुपे किलो मिला था और इसी के साथ जो मैंने सिर्ण का बार की लिया था वह मुझे बारासो की एक लीटर मिली थी तो मैं इसे हर साल इनी चीजों का इस प्रे करता हूं यह अभी आप देख सकते हैं यह मेरी गवोट अवस्ता में हैं यह मैंने पर्सों के दिन इनी चीजों का इस्प्रेय किया इसका मैं आपको यह दिखाता हूं यह वैपर भी पड़े हुए इससे जो अभी जो बीज बनता है इससे बहुत ही अच्छा बीज पूरा भरता है और बाली बहुत ही लंबी निकलती है यह हर साल में इसका स्प्रेय करके बहुत ही अच्छा लाव लेता हूं जिससे मेरी पैदावार बहुत बढ़ती है आप इसका उप्योग करके देखें औ और इसके फायदा लिए